जय हिंद दोस्तों, welcome to Outtt of the Box. मेरा नाम विवेक है और आज देख रहे हैं क्लास इलेवेंथ की बुक art and culture का पहला चैप्टर, जो कि है Prehistoric Rock Paintings। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है अगर आप क्लास इलेवेंथ में हो या फिर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। अगर देखने का मन नहीं है तो कान में ईयरफोन्स लगा लो, मैं स्टोरी की तरह बताऊंगा, सब कुछ समझ आ जाएगा ए टू जेड। अब ज़्यादा बात नहीं करेंगे, ठीक है, शुरू करते हैं। पहली बात समझते हैं कि ये जो चैप्टर नाम है Prehistoric Rock Paintings का मतलब क्या है। ऐसी रॉक पेंटिंग्स जो प्री हिस्टोरिक टाइम पर की गई हों, बनाई गई हों। अब प्री हिस्टोरिक टाइम होता कौन सा था? ऐसा टाइम जब ना तो कोई कागज़ था और ना ही कोई भाषा थी। ऐसे टाइम को प्री हिस्टोरिक या प्री हिस्ट्री कहते हैं, ठीक है, प्री हिस्ट्री या प्री हिस्टोरिक टाइम। इस टाइम पर जब कोई कागज़ ही नहीं होगा तो फिर किताब का तो नामो निशान कहाँ होगा, ठीक है, और भाषा ही नहीं होगी तो फिर लिखने का जो शब्द है, जो रिटन वर्ड है, वो लाओगे कहाँ से? आपके पास तो भाषा ही नहीं है, समझ रहे हो? तो ऐसे टाइम को प्री हिस्टोरिक टाइम कहते हैं। अब क्या हुआ कि काफ़ी टाइम तक हमें ये पता नहीं था कि जो प्राचीन मनुष्य है वो कैसे रहता था, वो क्या खाता था, पीता था, उसकी आदतें क्या थी, हमें कुछ नहीं पता था। फिर क्या हुआ कि जो स्कॉलर्स हैं हमारे, जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, जो हिस्टोरियंस हैं, उन्होंने काफ़ी एफर्ट्स लगाए, काफ़ी ट्रैवल किया, काफ़ी जो ज़मीन को खोदा, और खोदने के बाद उन्हें काफ़ी सारी चीज़ मिली, जैसे कि पुराने औज़ार, मटके, हड्डियाँ आदमी की, जानवर की, और काफ़ी जगहों पर उन्हें गुफाएं मिली और उन गुफाओं के अंदर उन्हें पेंटिंग्स मिली, ड्राइंग्स। तो इन सब एविडेंस को मिलाकर उन्होंने एक काफ़ी अच्छा एक कंक्लूजन निकाला है, और वो कंक्लूजन ये है कि भाई जब पुराना जो प्राचीन मनुष्य है उसकी जब ज़रूरत, जब खाने की ज़रूरत, उसकी पानी की ज़रूरत, पहनने की और शेल्टर की ज़रूरत जब पूरी हो जाती थी, तो उसको मन करता था कि वो अपने आप को एक्सप्रेस करे, वो अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस करे, व्यक्त करे। और वो कैसे करता था व्यक्त? वो करता था ड्राइंग से, वो करता था पेंटिंग से। ये हमें पता चला है इस एविडेंस की मदद से। और जब वो अपने आप को एक्सप्रेस करता था तो वो जो पेंटिंग जो ये करता था, ये करता था केव वॉल्स के ऊपर, क्योंकि उस टाइम पर ना तो कोई ऐसा कागज़ था और ना ही कोई ड्राइंग टैबलेट होगा कि जिस पे वो ड्राइंग कर सके। तो वो इन जो गुफाएं, गुफाओं की दीवारें हैं, इनको ही वो अपने एज अ ड्राइंग, अ, कैनवस के रूप में यूज़ करता था।
ये हमें पता चला है इन एविडेंस की मदद से। अब यार जो ये ड्राइंग होती थी वो करता क्यों था, पहली बात ये, एक तो हमने देख लिया कि भाई एक्सप्रेस करता था अपने आप को ना, एक्सप्रेस करने की इच्छा थी उसकी। दूसरा रीज़न हो सकता है कि शायद वो अपने घर को ज़्यादा रंगीन और ज़्यादा सुंदर बनाना चाहता हो जहाँ वो रहता है, शायद वो भी उसकी इच्छा हो, या फिर वो एक बस विजुअल रिकॉर्ड करना चाहता हो, एक ना एक काइंड ऑफ की रिकॉर्ड रखना चाहता हो कि हाँ आज मैंने ये ये काम किया, आज हमने हंटिंग की या फिर आज हमने नाच गाना किया। तो इसका एक रिकॉर्ड रखने के लिए भी शायद वो ये चीज़ें ड्रॉ करता हो। तो जो प्री हिस्टोरिक जो पीरियड है इसको हम ओल्ड स्टोन एज या पैलियोलिथिक एज भी कहते हैं। अब पैलियो का मतलब है ओल्ड और लिथोस जो है, लिथिक सॉरी लिथिक जो है वो आया है लिथोस से, और लिथोस का मतलब है स्टोन। तो पुराने पत्थर का समय, ठीक है, पुराने पत्थर के समय को पैलियोलिथिक एज कहते हैं। अब क्या हुआ कि जो लोअर पैलियोलिथिक जो टाइम है ना, उसके बारे में हमें कुछ ज़्यादा पता नहीं है, टू बी वेरी ट्रू, क्योंकि उसके, उसके जो आर्ट ऑब्जेक्ट्स हैं, जो आर्टिस्ट्री होती होगी शायद उस टाइम पे, वो हमें मिली नहीं, और इसी वजह से, इसी वजह से हमें कुछ ज़्यादा अनुमान हम लगा नहीं पाए कि उस टाइम पर लोग करते क्या थे। लेकिन अपर पैलियोलिथिक टाइम जब तक आया ना, तो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ होने लग गई दुनिया में, भर भर के जो वे जो केव्स हैं उनकी दीवारों पर पेंटिंग्स पाई गई, आर्टिस्टिक आर्ट जो आर्टिस्ट जो थे पुराने ज़माने के, उन्होंने दबा के पूरा ना खुल के उस पर पेंटिंग्स वगैरह की हैं, तो वो हमें मिलती हैं अपर पैलियोलिथिक टाइम की, ठीक है, लोअर पैलियोलिथिक टाइम की नहीं मिलती। और जस्ट फॉर एन इन्फॉर्मेशन मैं बता दूं कि ऊपर ऊपर से जो पैलियोलिथिक सबसे पुराना टाइम मान लो, ठीक है, उसके बाद होता है मीजोलिथिक और उसके बाद आता है नियोलिथिक, ठीक है। ये तीन मोटे-मोटे जो है वो डिविजन्स होते हैं टाइम के बेसिकली। और अब पैलियोलिथिक में भी अगर हम देखें, ठीक है, तो अब उसमें भी हम देख रहे हैं लोअर, ये लोअर है, लोअर एंड है और ये अपर एंड है, ठीक है। तो लोअर एंड के बारे में यार हमें कुछ पता नहीं है, अपर एंड के बारे में हमें पता है। अपर, क्योंकि अपर एंड, अ, तक आते आते काफ़ी सारी आर्टिस्टिक एक्टिविटीज़ होने लग गई थी, केव्स भरी मिलती थी पेंटिंग्स से। आगे बढ़ते हैं तो ये जो केव्स होती थी इनमें ना बेसिकली जो थीम्स थे वो कुछ ऐसे थे कि भाई जो प्राचीन मनुष्य था या तो वो अपनी खुद की ही फिगर बना देता था, ठीक है, अपनी खुद की ही फोटो बना दी, हाथ पकड़ के नाच रहे हैं, खुद की एक्टिविटीज़ भाई नाच गाना कर रहे हैं, जैसे कि देखो ये बना रखा है यहाँ पे, ये नाच रहे हैं हाथ एक दूसरे का हाथ पकड़ के, ये हंटिंग कर रहा है, ठीक है। तो ये हंटिंग वगैरह की भी एक्टिविटीज़ वो ड्रॉ करता था और जियोमेट्रिक डिज़ाइन भी, कई बार जैसे कि गोले गोले बना दिए अंगूठे से तो ये जियोमेट्रिक एक डिज़ाइन बन गया, या फिर कुछ वेवी लाइंस ऐसी बना दी जो हम आगे देखेंगे अभी लखुदियार में, ठीक है। तो ये ऐसी कुछ ज्योमेट्रिक पैटर्न से वो बना देता था। तो ये चीज़ें भी कैनवस पे मिली हैं, उन गुफाओं के जो दीवारें हैं उन पर हमें मिली हैं। इंडिया में जो पेंटिंग्स हैं, जो सबसे अर्लीस्ट पेंटिंग हमें मिली हैं वो है अपर पैलियोलिथिक की। Upper palaeolithic, upper palaeolithic time की हमें पेंटिंग्स इंडिया में अर्लीस्ट जो पेंटिंग्स हैं वो अपर पैलियोलिथिक टाइम की हैं इंडिया में जो हमें मिली हैं। आगे बढ़ते हैं। अब जो ये इंटरेस्टिंग एक बात यह है कि जो पहली डिस्कवरी थी ना इंडिया में, जो रॉक पेंटिंग्स की पहली डिस्कवरी हुई वो हुई थी 1867-68 में। एक आर्कियोलॉजिस्ट थे आर्कीबोल्ड नाम के, उनकी मुझे पिक्चर नहीं मिल पाई, नहीं तो मैं पिक्चर भी पेश कर देता यहाँ पे। तो उन्होंने जो है वो पहली डिस्कवरी की थी रॉक पेंटिंग्स की इंडिया में। काफ़ी सारे, काफ़ी सारे आर्कियोलॉजिस्ट वैसे हैं फेमस इंडिया में जिन्होंने काफ़ी, अ, अपना जो है कंट्रीब्यूशन दिया है और काफ़ी सारी साइट्स उन्होंने खोजी हैं, जैसे कि नाम देख रखा है, दे रखा है यहाँ पे कॉकबर्न, एंडरसन, मित्रा, घोष। नाम याद, इतना नाम याद करने की इतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऐसा कुछ नाम आता नहीं कभी भी एग्जाम में, लेकिन फिर भी थोड़ा नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। और जो ये फर्स्ट डिस्कवरी हुई थी जो 1867 में, 1867 में जो फर्स्ट डिस्कवरी हुई थी, इसके 12 साल बाद ही डिस्कवरी हुई अल्टामीरा में। अल्टामीरा एक जगह का नाम है जो स्पेन में है। मैंने यहाँ पे मैप भी, मैप भी दिखा रखा है। ये, ये पूरा कंट्री जो है ये है स्पेन, और इस स्पेन में ये अल्टामीरा नाम की जगह है। तो यहाँ पर करीब 12 साल बाद लगभग कि 1880 के अराउंड यहाँ पर जो है केव्स पाई गई थी, और इन केव्स में जो है पेंटिंग्स पाई गई थी, जानवरों की पेंटिंग, इंसान की पेंटिंग। जैसे कि ये मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है, ये एक अल्टामीरा की ही पेंटिंग है, जो ये सांड जो बना रखा है वाइल्ड बुल, तो ये भी अल्टामीरा से ही लिया गया है। चलो अब बात करते हैं कि जो ये पेंटिंग्स है इंडिया में पाई कहाँ पर जाती हैं। इंडिया में बेसिकली कुछ स्टेट्स दे रखे हैं, यहाँ पे नाम दे रखे हैं, एमपी, यूपी, एपी, कर्नाटका और बिहार। इन स्टेट्स में बेसिकली जो ये पेंटिंग्स, जो केव साइट्स हैं, ये हमें मिली हैं। अगर इंपॉर्टेंट, अगर मैं बात करूँ अगर इंपॉर्टेंट साइट की, तो एक याद रखना कि कुमाऊं हिल्स जो है उत्तराखंड में है। कुमाऊं हिल्स के अंदर एक जगह है लखुदियार नाम की। लखुदियार ना, लखुदियार जगह पर हमें केव साइट्स मिली हैं, रॉक शेल्टर्स मिले हैं जिनके अंदर पेंटिंग्स हैं। अब लखुदियार, अ, जो है वहाँ पर हमें केव साइट्स मिली क्यों है, पहली बात क्योंकि लखुदियार जो है वो एक नदी के किनारे है जिसका नाम है सुयाल, ठीक है, सुयाल नदी का नाम है। तो इस नदी जो है ये लखुदियार के पास से बहती है।
और लखू दियार जो है इसीलिए हमें यहाँ पर रॉक शेल्टर्स मिले हैं, क्योंकि क्या होता था पुराने ज़माने में लोग जो है वो ऐसी जगह पर रहना पसंद करते थे जहाँ पर पानी की अवेलेबिलिटी हो, जहाँ पर फ्रूट वगैरह भी मिल जाएं और हम जंगली जानवरों का वो भी, अ, जानवरों को मार के खा भी लें और अपना पूरा मतलब ईजी, ईजी रहें, रिलैक्स रहें, ठीक है, कोई चीज़ की कमी ना हो। और पानी उनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि आप खाने के बिना रह सकते हो लेकिन पानी के बिना रहना इज़ लाइक इम्पॉसिबल। तो इसीलिए वो प्रेफर करते थे कि हम नदी के किनारे कोई ऐसा वाटर सोर्स हो, उसके, उसके किनारे हम अपना जो है जगह बनाएं। अब लखू दियार जो है जगह है उसका, उसका बेसिकली मतलब है वन लाख केव्स, एज जैसे मैंने अभी बताया कि वहाँ पे बहुत सारी केव्स पाई गई हैं। जो ये पेंटिंग्स हैं बेसिकली उनका थीम हमने डिस्कस किया था अभी कि मेनली जो है आदमी या तो अपना खुद का फ़ोटो बनाता था या जानवर का बना देता था या फिर कोई जियोमेट्रिक पैटर्न जैसे कि वेवी लाइंस जो हैं, जैसे कोई यहाँ पे दिखा रखी हैं, लखू दियार की हैं दोनों फोटोज हैं। तो बेसिकली ये जो तीन ना, जो ये तीन थीम्स होती थी उसकी, अ, पेंटिंग्स बनाने की, यहाँ पे देखो जैसे दिखा रखा है ये दोनों लखू दियार की फ़ोटोज़ हैं। इसमें जो है हैंड जो हाथों को पकड़ कर एक दूसरे के नाच गाना कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। एक ये फोटो है हैंड लिंक्ड डांसिंग फिगर्स की, और दूसरी फोटो है ये वेवी लाइंस की, जो मैंने अभी पहले भी बताया कि भाई ऐसे वेवी लाइंस बनाते थे, बैठे बैठे बनाते रहेंगे और ये फिर ये पैटर्न बन जाता था, ठीक है। तो बेसिकली यही उनके मेन थीम्स रहते थे। ये हर जगह पर, इवन इसी जगह पर नहीं, हम आगे भी पढ़ेंगे, हर जगह पर मोस्टली आप देखोगे कि यही थीम्स बार-बार वो बनाते थे, क्योंकि और कोई चीज़ तो थी नहीं बनाने के लिए, यही बनाएंगे। तो बेसिकली उनके जो रंग हैं अब बनाने, ये तो हमने देख लिया कि उनके थीम्स क्या थे। अब जो उनका रंग जो था जिससे वो बनाते थे वो तीन बेसिक रंग थे उनके फेवरेट जो थे। एक था सफ़ेद, दूसरा था काला और तीसरा था लाल। यहाँ पे देख सकते हो कि लाल रंग से बनाई गई है, है ना, यहाँ पे लाल रंग से बनाई गई है, लेकिन अगर अल्टामीरा में देखो तो यहाँ पे लाल भी यूज़ किया है और काला भी यूज़ किया है, है ना, काला भी यूज़ किया है यहाँ पर। तो ये जो दो तीन रंग हैं ये ही वो यूज़ करते थे। जानवरों की फ़ोटो बनाते थे और हैंडलिंग डांसिंग फिगर्स की हमने देख लिया अभी। तो क्या होता था कि ये जो पेंटिंग्स होती थी ना केव्स में, ये सुपर इम्पोज होती थी एक्चुअली एक दूसरे के ऊपर। सुपर इम्पोज का मतलब है कि एक पेंटिंग दूसरी पेंटिंग के ऊपर बनाई गई हो, फिर उसके ऊपर तीसरी पेंटिंग भी किसी ने बना दी। सपोज करो कि एक जनरेशन ने बना दी, फिर उसके बेटे ने बना दी, फिर उसका जो पोता था फिर वो भी बनाने लग गया उसी के ऊपर। तो ऐसी सुपर इम्पोजिशन हमने, हमें देख, देखने को मिली है। लेकिन उस सुपर इम्पोजिशन में हमें ये पता चलता है कि जो सबसे पुरानी जो थी ना, सबसे पुरानी जो हमें पे-, पेंटिंग्स मिली हैं वो काले रंग की थी। और काले के बाद फिर हमें पता चला कि हमने देखा, जब हमने ऑब्जर्व किया तो वो थी लाल रंग की। और लाल के बाद जो सबसे नई जो पेंटिंग्स जो हमें मिली हैं, लेटेस्ट जो है, वो है वाइट। वाइट में हमें मिली हैं, जो कि सबसे ऊपर थी लेयर्स में, सुपर इम्पोज लेयर्स में सबसे ऊपर।
वैसे तो देखो हमने बात करी कि काफ़ी स्टेट्स में जो है पाई जाती हैं ये जो साइट्स हैं, ये काफ़ी सारी स्टेट्स में पाई जाती हैं, लेकिन अगर हम बात करें स्पेशली कर्नाटका और आंध्रा की, तो इन दोनों स्टेट्स में जो फेमस जगहें हैं वो दो तीन हैं जिनका नाम यहाँ दे रखा है, कुपगल्लू, पिकलीहल और टीकलकोटा। मैंने मैप में दिखा रखा है कि ये कहाँ पर है। इस यहाँ पर तो कर्नाटका है, यहाँ पर आंध्रा है। तो देखो ये जो है ना, ये जो तीन स्टेट्स हैं, जो तीन ये जगह हैं मैंने मार्क कर रखी है, तो ये तीनों हैं, ये कुप, कुपगल्लू है, ये पिकलीहल और ये टिकलकोटा। तो ये तीन जगह जो हैं ये इंपॉर्टेंट जगह हैं इन दोनों स्टेट्स में जहाँ पर केव पेंटिंग्स, रॉक शेल्टर्स हमें मिले हैं। अब इनकी थीम्स की बात करें तो फिर वही थीम्स, इनकी, इनके थीम्स वही होते थे कि भाई जानवरों की फ़ोटो बना दी, पेड़ पौधों की फ़ोटो बना दी, हाथी, घोड़े, बकरी, ठीक है, अपने इंसान की बना दी। तो ऐसी ही कुछ इनकी जो पेंटिंग्स होती थी, यही इनके थीम्स होते थे। अब अगर हम बात करें कि जो रिचेस्ट पेंटिंग है पूरे भारतवर्ष में, पूरे इंडिया में, अगर सबसे बढ़िया पेंटिंग की अगर बात करें तो नाम आता है विंध्या रेंज का। विंध्या सतपुड़ा अगर आपने नाम सुना हो तो सेंट्रल इंडिया में है। तो विंध्या रेंजेस जो है मध्य प्रदेश में, और उनका जो एक्सटेंशन है, जब वो एक्सटेंड होती हैं यूपी में तो उनको हम कैमूरियन रेंज कहते हैं, कैमूरियन हिल्स कहते हैं, जब वो यूपी में एक्सटेंड होती हैं। मैंने यहाँ पे मैप में दिखा रखा है, मैं एक सेकंड आपको दिखाता हूँ। ये विंध्या रेंज है, ठीक है, ये विंध्या रेंज है, और जब ये एक्सटेंड हो गई यहाँ पे तो देखो ये कैमूरियन हिल्स हम बोलने लग गए इनको। ये यूपी है, ठीक है, और ये है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में आता है विंध्या रेंज, और जब ये एक्सटेंड हो जाती है तो इनको बोलते हैं कैमूरियन हिल्स। तो बेसिकली ये जो है ये बेस्ट जो है हमारे, अ, रॉक पेंटिंग्स की साइट्स हैं पूरे इंडिया में। अब ये बेस्ट और बेस्ट क्यों है ये मैं बताता हूँ, लेकिन इनमें हमें पैलियोलिथिक और मीजियो, मीजोलिथिक टाइम की जो है हमें रिमेन्स मिले हैं, जो हमें पेंटिंग्स मिली हैं वो पैलियोलिथिक और मीजोलिथिक टाइम को बिलोंग करती थी। अब ये जो साइट्स हैं वो इतनी अच्छी इसीलिए थी क्योंकि यहाँ पे फैसिलिटीज़ सभी थी जो, आ, जो अपने प्राचीन मनुष्य थे उनके लिए। जैसे कि अब फैसिलिटीज़ की बात करें तो भाई ये घने जंगल थे। अब घने जंगल होंगे तो पेड़ पौधे भी होंगे, फ्रूट भी होंगे, ठीक है ना, तो खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पर नदी, नदी जो, अ, झरने हैं और जो नदी की जो स्ट्रीम्स होती हैं जो नदी से निकलती हैं, तो वो भी काफ़ी पाई जाती थी। तो इसकी वजह से यहाँ पर कोई भी कमी नहीं थी, ना तो पानी की ना ही खाने की। इसी वजह से ये जो है one of, one of the best या बेस्ट बोलूँगा पूरे इंडिया में रॉक शेल्टर हैं हमारे। अब आगे अगर बात करें तो इन जो ये हिल्स हैं, जैसे कि हमने, अ, क्या उत्तराखंड की बात करी थी अभी, उसमें हमने देखा कि कुमाऊं हिल्स जो हैं, कुमाऊं हिल्स की बात हमने करी थी। ऐसे ही क-, कुमाऊं हिल्स में जिसे हमने लखू दियार देखा था, इसमें भी एक जगह है जिसका नाम है भीमबेटका। अब भीमबेटका जगह ऐसी है, विंध्या हिल्स के अंदर ही है ये। तो इस जगह की स्पेशलिटी ये है कि यहाँ पे largest number of rock shelter जो हैं वो पाए गए हैं। Largest number of cave painting जो है, केव्स हैं, यहाँ पर पाई गई हैं। भीमबेटका भोपाल से थोड़ी सी दूर है, 40-45 किलोमीटर दूर है। या याद रखना हो तो रख लेना, कोई इतनी ज़रूरी बात नहीं, लेकिन नाम ज़रूर याद रखना। एग्जाम्पल के तौर पर अगर कोट करना पड़ जाए तो भीमबेटका ज़रूर याद होना चाहिए। तो भीमबेटका हमने देखा कि भाई इंपॉर्टेंट जगह थी बहुत, जहाँ पे लार्जेस्ट नंबर ऑफ केव पाई जाती हैं, ठीक है, largest most spectacular rock shelters. ये भीमबेटका की डिस्कवरी भी यहाँ पर बता रखी है कि भीमबेटका की जो डिस्कवरी है वो 1957 में हुई थी, लगभग 100 साल के बाद जब पहली डिस्कवरी हुई थी इंडिया में, पहली रॉक शेल्टर जो रॉक केव्स जो मिली थी, उनकी, उनकी डिस्कवरी के लगभग 100 साल बाद ही भीमबेटका की डिस्कवरी हुई थी। करी किसने थी? आर्कियोलॉजिस्ट थे एक वी एस वाकांकर नाम के, ये मैंने फोटो लगा रखी है उनकी, तो ये मिस्टर वी एस वाकांकर जी हैं। तो इन्होंने डिस्कवरी की थी भीमबेटका की, इन्होंने काफ़ी स्टडी की है इसकी, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही, बहुत सारे हिल्स हैं, घने जंगल हैं, तो आराम से ना, आसानी से इंसान इनको एक्सेस नहीं कर पाता, यहाँ पे जा नहीं सकता कि भाई आप गाड़ी लेके निकल जाओ और आराम से ट्रैवल करके आ जाओ, काफ़ी घने जंगल हैं। तो इन्होंने काफ़ी स्टडी की है इनकी, इनके पेंटिंग्स की, यहाँ पर कैसी रॉक्स हैं, कैसी पेंटिंग्स मिली हैं, काफ़ी इन्होंने स्टडी में टाइम बिताया है। तो अब चलो बात करते हैं, जैसे देखो यहाँ पर भी ये केव दिखा रखी है भीमबेटका की, ठीक है ना, यहाँ पे ये केव है, ये एंट्रेंस है, यहाँ पर बैठते होंगे आदि मानव जब बारिश वगैरह तूफान वगैरह आता होगा तो। और ये मैंने लखू दियार की फ़ोटो लगा रखी है यहाँ पे, अगर मैंने नहीं बताया तो ये लखू, लखू दियार की फ़ोटो है जो हमने अभी बात करी थी, अ, कुमाऊं हिल्स में। तो ये यहाँ पर लखू दियार है, यहाँ पर शायद वो, आ, यहाँ पर, यहाँ पर मिली है ये जो ना हैंडलिंग डांसिंग फिगर जो है बेबी लाइंस, इस जगह पर, इस जगह पर यहाँ पर, यहाँ पर ये मिली हैं, बनाई गई। आगे बात करते हैं कि जो थीम्स ऑफ पेंटिंग है भीमबेटका की, वो भी वही हैं जैसे मैंने बताया कि भाई जानवरों की फ़ोटो, नाच गाना कर रहे हैं, हंटिंग कर रहे हैं, और कुछ हाउस होल्ड के सीन जैसे कि अब वाइफ बैठी है, खाना बना रही है, बच्चे खेल रहे हैं, तो ऐसी ही कुछ फ़ोटोज़ मिलती थी भीमबेटका में भी। बात करें अगर रॉक आर्ट की जो भीमबेटका में है, तो वो क्लासीफाई तीन बेस पर किया गया है। पहला तो कि कौन से स्टाइल की पेंटिंग्स हैं, दूसरा कि कैसे वो बनाई गई हैं, उनकी टेक्निक कौन सी थी, और तीसरा कि सुपर इम्पोजिशन की भाई पहले बनाई थी या दूसरी लेयर है या पांचवी लेयर है, कौन सी जनरेशन ने बनाई होगी। तो ऐसे करके इनको डिवाइड किया गया है भीमबेटका, भीमबेटका के जो रॉक आर्ट को।
बेसिकली जो रॉक आर्ट, जो रॉक पेंटिंग्स होती हैं, ये केव पेंटिंग्स होती हैं, ये लगभग सात, सात फेजेस में डिवाइड है। सात सेवन हिस्टोरिकल पीरियड्स में इनको डिवाइड किया गया है, लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ तीन फेज देखेंगे, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक और चालकोलिथिक। ठीक है, तो अब चलो बात करते हैं कि पैलियोलिथिक की, upper palaeolithic period. Upper palaeolithic period जो है, अपर पैलियोलिथिक पीरियड में पेंटिंग्स हमें जो मिलती थी वो लीनियर रिप्रेजेंटेशन टाइप की मिलती थी। अब लीनियर रिप्रेजेंटेशन का मतलब है कि जैसे अब कोई पेंटिंग मैं बनाऊं, यहाँ पे एक आदमी यहाँ बना दिया, ये दूसरा आदमी, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो आप जैसे देखोगे कि जैसे ही छोटे होते जा रहे हैं तो मुझे, हमें लग रहा है कि आदमी दूर खड़ा है, ठीक है ना, आदमी दूर खड़ा है, जो लास्ट वाला आदमी है, और जो सबसे बड़ा है, जो सबसे बड़ी साइज की जो फिगर है वो हमारे पास है। तो इसी को हम कहते हैं लीनियर रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, इस स्टाइल को हम लीनियर रिप्रेजेंटेशन कहते हैं। तो ऐसी जो फिगर्स हैं वो अपर पेलियोलिथिक फेज में बनाई जाती थी, मिलती थी। देखो जैसे यहाँ पे ये आदमी है, ये हाथी जो हाथी पे बैठा है, पीछे इसके हाथी है, यहाँ पर कोई जानवर मर गया होगा, ये बना रखा है। काफ़ी क्लियर तो नहीं है लेकिन फिर भी हम अंदाजे से बता सकते हैं। आगे आते हैं कि जो कलर था वो बेसिकली ग्रीन और लाल का यूज़ किया गया है अपर पेलियोलिथिक पीरियड में, और वही थीम्स होती थी कि जानवर की बना दी, ह्यूमन जो स्टिक फिगर है ऐसे ऐसे ये स्टिक फिगर की बना दी। तो बेसिकली यही जो थी, यही कुछ थीम्स अपर पेलियोलिथिक में होती थी। अगर बात करें तो जियोमेट्रिक पैटर्न भी मिलते थे, जियोमेट्रिक पैटर्न भी उस टाइम पर थे, लेकिन जो ये हरे हरा रंग जो है, हरा रंग बेसिकली हम यूज़ करते थे डांसर्स के लिए। जो प्राचीन मनुष्य जो है वो डांसर्स के लिए यूज़ करता था, शायद कि उससे थोड़ा सा अच्छा मूड या रिलैक्स्ड मूड काइंड ऑफ लगे कि भाई डांसिंग इंजॉयमेंट कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। और जो लाल रंग है उसको यूज़ करते थे हंटर्स के लिए, हंटिंग सीन्स बनाने के लिए, ठीक है, जिसमें हम मार रहे हैं, जानवर को काट रहे हैं, तो थोड़ा सा एग्रेसिव दिखाने के लिए कि एग्रेशन है पिक्चर के अंदर। तो ऐसा कुछ अपर पैलियोलिथिक का जो सीन था। देखो जैसे कि ये भी एक केव साइट है, यहाँ पर आदमी बैठ जाता होगा और ये पूरा ढक के आराम से, कोई दिक्कत नहीं होती होगी। तो मीजोलिथिक पीरियड की अब चलो बात करते हैं। मीजोलिथिक पीरियड ऐसा पीरियड था जहां से हमें लार्जेस्ट नंबर ऑफ पेंटिंग्स मिली है। हमारे भारतवर्ष में जितनी भी पेंटिंग्स हमें मिली हैं टोटल, उसमें से सबसे ज़्यादा पेंटिंग जो है वो मीजोलिथिक पीरियड को बिलोंग करती हैं। अब मीजोलिथिक पीरियड में क्या हुआ कि जो हंटिंग सीन्स है ना वो बहुत होने लग गए, कि हंटिंग सीन्स का जो, अ, पेंटिंग्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिली है। और ऐसा शायद इसलिए हुआ होगा कि हंटिंग उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा होने लग गई हो, वो जानवर को मारने ज़्यादा लग गए हों और इसी वजह से वो दिखाना चाहते हों कि हाँ हम ज़्यादा पावरफुल हैं। तो ऐसा कुछ उस टाइम पर हमें देखने को मिला है कि हंटिंग सीन जो है वो प्रीडोमिनेट करते थे मीजोलिथिक पीरियड के अंदर।
अब जो है वहाँ पे पेंटिंग जो होती थी इस टाइम पे वो थोड़ी छोटी हो गई compare to palaeolithic period. Palaeolithic period में बड़ी बड़ी पेंटिंग्स होती थी, लेकिन इस पीरियड में थोड़ा सा साइज जो है उनका छोटा हो गया, लेकिन थीम्स जो हैं उनके वो बहुत ज़्यादा हो गए। थीम्स, मल्टीपल थीम्स के लिए मल्टीपल थीम्स वो बनाने लग गए, अलग-अलग थीम्स की पेंटिंग बनाने लग गए। जैसे कि यहाँ पे जो है, यहाँ पे देख, अ, दिया गया है कि सारे थीम्स ही हैं ये, यहाँ तक जो है ये पूरे थीम्स दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर दे रखा है ये फैमिली लाइफ का वो थीम, अ, फैमिली जैसे वुमेन बैठी हुई है और, अ, चिल्ड्रन जो है वो खेल रहे हैं, ठीक है ना, ये वो बच्चे जो हैं बच्चे कूद रहे हैं, खेल रहे हैं और डांसिंग वगैरह हो रही है, हाँ एक दूसरे का हाथ पकड़ के नाच गाना कर रहे हैं। बच्चे बूढ़े सभी को मतलब इसमें दर्शाया जाता था कि ऐसा नहीं कि किसी एक की ही पेंटिंग बनाई हो, सभी लोगों की पेंटिंग, अ, जो पेंटिंग में सभी लोग जो हैं वो इंक्लूड होते थे। वुमेन की पेंटिंग बिना कपड़ों के कई बार और कई बार कपड़ों के साथ में भी बनाई जाती थी। और यहाँ पर भी काफ़ी सारे थीम्स दिए गए हैं, जैसे कि उनको जानवरों की पिक्चर बनाना पसंद था, जैसे कि मैंने बताया हंटिंग बहुत होती थी उस टाइम पर, तो हंटिंग दबा के होगी तो फिर एनिमल्स की पिक्चर भी ज़्यादा बनेंगी। कई पिक्चरों में तो उन्हें डर, उनका डर भी दिखाया गया है कि वो शो कर रहे हैं कि हमें, हम, हमें डर है किसी जानवर का कि भाई बड़ा जानवर है तो डर लग रहा हो, तो ऐसे पिक्चर में से शो किया गया है कि ना एक, अ, एक रियलिस्टिकली जो है एक, अ, काइंड ऑफ दिखाने की कोशिश की गई है उसको फ़ोटो को कि भाई जानवर अटैक करने वाला है तो थोड़ा सा फियर दिखा दिया आदमी के मुंह पर, या फिर कई, कई बार आदमी को प्यार करते हुए जानवर को लगाव जानवर के साथ में, तो ऐसा ही कुछ लव का, टेंडरनेस, सॉफ्टनेस का एक काइंड ऑफ पिक्चर बना दी। तो अलग-अलग इमोशन जो हैं हमें देखने को मिले हैं मीजोलिथिक पीरियड में। ये भी काफ़ी सारे वही थीम्स हैं, जानवरों के हो गए, जानवरों की पिक्चर वगैरह हो गई, किसी में वो ट्रैप ट्रैप लगा रहा है अपने जो ये जैसे कि मैंने दिखाया इसमें कि वो मार रहा है, देखो जैसे ये जो है स्पीयर है पैना जो इसको शार्प करके वो इसको मार रहा है ना, तो ऐसे अलग-अलग वेपन्स हैं, अपना वो जाल बिछा रहा है, उसको मारने की कोशिश कर रहा है। तो बेसिकली हंटिंग सीन का जो है काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ था उस टाइम पर। अब बात अगर करें तो कलर्स की, जो वो कैसे बनाता था, तो बेसिकली जो अपर पैलियोलिथिक टाइम पर तो थोड़े कम कलर यूज़ होते थे, उतने कलर उतने शेड्स नहीं थे, लेकिन मीजोलिथिक टाइम आते आते काफ़ी सारे कलर जो हैं वो यूज़ होने लग गए। पर फिर भी उनका जो फेवरेट जो कलर थे उनके वही दो, दो तीन थे, जो इसमें एक सफ़ेद है और एक लाल है, ठीक है। तो बेसिकली जो कलर, जो फेवरेट कलर थे वो तो यही थे, लाल का यूज़ करता था और सफ़ेद का यूज़ करता था। जैसे कि सफ़ेद में एक घोड़ा बना रखा है, कितनी बेहतरीन तरीके से बना रखा है ना, कितना, कितना मतलब सुंदर है दिखने में, पूरा प्रोपोर्शनेट है कि ऐसा नहीं कि उसके सर ज़्यादा बड़ा बना दिया या पैर छोटे बना दिए, बिल्कुल इक्वल साइज़ का, और इसमें डार्कनेस और लाइटनेस जो है पूरी इक्वल अमाउंट में दिख रही है।
बात करते हैं कि ये जो जो ये कलर्स मिलते थे, ये इनको मिलते कहाँ से थे, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं। ये मैंने दो फोटो लगाई है यहाँ पे। जो लाल कलर है पहली बात, वो उनको मिलता था हेमेटाइट से। हेमेटाइट जो है वो एक मिनरल है, एक मिनरल है जो एक रॉक होती है, रॉक के अंदर काफ़ी सारे मिनरल्स होते हैं। तो एक मिनरल है haematite, F E two O three, iron oxide बोलते हैं इसको। तो एक ही काइंड ऑफ आयरन ऑक्साइड है। तो ये जो मिनरल है इसको यूज़ करके, इसको रब करके, इसको रगड़ के वो इन, उनको जो है लाल कलर मिलता था। इससे वो लाल कलर का प्रयोग करते थे। इसको गेरू भी कहते हैं, भारत में इसको गेरू भी कहते हैं कई जगहों पर। और उनका जो हरा रंग का सोर्स था ये जो है, ये चैल्सेडोनी स्टोन है, जिसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। ये चैल्सेडोनी है, इसको रगड़ के उनको कुछ हरा रंग मिलता था। आप देख भी रहे हो कि जैसे ना ग्रीनिश सा इसमें शेड सा है, इसमें रेड सा है, देखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। तो ऐसा ऐसा कुछ वो करते थे। कितना बेहतरीन तरीके से, मतलब कितना नेचुरल, बिल्कुल प्योर कलर वो यूज़ करते थे, ऐसा नहीं कि कुछ मिलावट थी उसमें। और जो सफ़ेद रंग का है जो यहाँ पे घोड़े पे यूज़ कर रखा है इन्होंने, जो ये घोड़े पे यूज़ कर रखा है यहाँ पर, ये इनको मिलता था लाइमस्टोन से। लाइमस्टोन को जब ये रगड़ते थे तो लाइमस्टोन से इनको सफ़ेद रंग मिल जाता था। अभी ये जो है मिल तो जाता था, लेकिन इसको ये बनाते कैसे थे? ये बनाने की जो है इसमें ये प्रक्रिया दे रखी है, ये जो तरीका दे रखा है कि भाई पहले जो है ना, पहले जो रॉक है उसको वो रगड़ते थे, उसको पाउडर बना देते थे, और पाउडर बनाने के बाद उसको पानी में मिक्स कर देते थे थोड़ा सा पेस्ट बनाने के लिए। और लेकिन वो पेस्ट जो होगा वो थोड़ा सा ना इतना मतलब गाढ़ा नहीं होगा, पानी के साथ मिला रहे तो पानी तो मतलब पतला होता है ना, पानी के साथ मिलाओगे तो फिर पतला होगा। इसीलिए वो उसको गाढ़ा करने के लिए या तो एनिमल फैट का यूज़ करते थे या फिर गम का जो पेड़ों से मिलती है उसका यूज़ करके इस जो पेस्ट को, जो पतला सा पेस्ट है, इसको गाढ़ा करते थे। और गाढ़ा बनाने के बाद फिर इसको जो है अपनी पेंटिंग में यूज़ करते थे। कितना लाइक कितना सुंदर तरीके से मतलब वो उनका यूज़ करने का तरीका है। अब आते हैं कि ब्रश, इसमें ब्रश का भी बता रखा है कि जैसे ब्रश जो है वो प्लांट के जो फाइबर्स हैं, अगर आपने कभी प्लांट जो है उसकी स्टेम है या उसके ब्रांच को अगर कभी रगड़ा हो तो उसमें फाइबर से निकलने लग जाते हैं। आप अगर उसको रगड़ते रहोगे तो थोड़ा सा ना वो आगे से जो है उसके फाइबर जो है आप देखोगे कि उसके फाइबर्स निकलने लग जाते हैं उसके अंदर से। तो उसी फाइबर को यूज़ करके उसी को ब्रश बना के डबो के और उसी को रगड़ते थे वो दीवारों पर। तो ये उनकी कुछ तरीके थे अपने पेंटिंग करने के, अपने जो नेचुरल तरीके थे।
और अब अगर बात करें तो ये जो पेंटिंग्स है वो अब तक रुकी क्यों है, अब तक, अब तक ये ऐसी की ऐसी है क्यों, इसके पीछे कारण क्यों है? तो ये कारण यहाँ पर दिया गया है कि भाई केमिकल रिएक्शन एक जो है वो होता होगा रॉक के सरफेस के ऊपर। रॉक के सरफेस के ऊपर जब ये F E two O three है, जो आयरन ऑक्साइड है, इस ऑक्साइड का जो रिएक्शन है जब सरफेस के साथ में होता होगा तो वो एक परमानेंस, एक परमानेंट एक इंटैक्ट जो है, इंटैक्टनेस आ जाती होगी उसमें, कि वो ना बिल्कुल छप जाता होगा, उसको फिर रिमूव करना, फिर पानी, पानी और जो वेदर वगैरह से वो फिर हटता नहीं होगा इतनी आसानी से। तो ये एक रीज़न है केमिकल रिएक्शन ऑक्साइड का कि जिसकी वजह से वो परमानेंसी उसमें आ जाती होगी। अब अगर बात करें जो ये आर्टिस्ट हैं, ये दीवारों पर तो बनाते ही बनाते थे, लेकिन ये अपने छतों पर भी पेंटिंग्स करते थे अनकंफर्टेबल पोजीशन में। भाई आप छत, अब बात बताओ कि छत पे पेंटिंग करना कोई आसान बात थोड़ी ना है, है ना, कि अब छत पे अब इतना मतलब ऊबड़ का टेढ़े वेढ़े हो गए, क्योंकि वो गुफा है ना, तो वो कोई कमरा है कि भाई पर्टिकुलरली आप सीढ़ी लगा कर ना उस पर चढ़ जाओ। तो ऐसी अनकंफर्टेबल पोजीशन में भी उन्होंने काफ़ी सारी पेंटिंग करी है, और वो इसीलिए करी है ताकि वो जो पेंटिंग्स है वो दूर के आदमी को जब वो आए तो उसे अच्छा लगे, उसे देखने में यूँ लगे कि हाँ भाई क्या पेंटिंग करी है, मतलब दूर से ही दिख जाए, दूर से ही अच्छा लगे दिखने में। तो बेसिकली उसका रीज़न जो था वो ये था, छतों पर बनाने का पेंटिंग्स को, सुंदर जो पेंटिंग्स हैं उनकी, वो इसीलिए बनाते थे। अब अगर बात करें जो ये उनकी जो रहने की जगह थी उन पे तो बनाते ही बनाते थे, लेकिन ऐसी भी कुछ जगहें थी जहाँ पर लगता नहीं कि वो रहते होंगे, लेकिन उन जगहों पर भी हमें पेंटिंग्स मिली हैं। और वो इसीलिए होगा कि शायद वो उनके कोई रिलीजियस प्लेस हो, जो उनकी मान्यता हो कि भाई ये हमारे लोकल डीटी हैं, हमारे, हम इनको मानते हैं, हमारे भगवान हैं, तो वहाँ पर जाकर वो शायद फिर उस पर बनाते हों, उनके पेंटिंग वगैरह कुछ ना कुछ बनाते हों एज ए रिचुअल, जो कि अब भी काफ़ी जगहों पर होता है इंडिया में, हम आगे बात करेंगे। तो ऐसा कुछ शायद उनका रिलीजियस रीज़न रहा हो, ठीक है, अगर वो लिविंग प्लेसेस नहीं हैं तो शायद वो रिलीजियस प्लेसेस होंगे जहाँ पर ऐसी चीज़ें मिली हैं। अब बात करें अगर जो पेंटिंग्स हैं उसमें जो क्वालिटी है वो बिल्कुल भी यूँ नहीं कह सकते कि उसमें कुछ कमी है, ठीक है, क्योंकि आज देखो आजकल अब टेक्नोलॉजी बढ़ गई है तो डेवलपमेंट आई है काफ़ी सारी, लेकिन अगर उस समय के टाइम, उस टाइम के हिसाब से देखा जाए तो पिक्चर की जो क्वालिटी है, जो नेचुरल कलर्स उसमें यूज़ हुए हैं, उसमें कोई भी कमी नज़र नहीं आ सकती।
क्योंकि ये जो कलर्स है ये बिल्कुल एक प्योर तरीके से लिए गए हैं, एक बिल्कुल ही खुद ही उन्होंने उनको एक्सट्रैक्ट किया है, तो इसमें कोई मिलावट नहीं देखी, देखने को मिलती। बात करें कि अगर कंडीशंस उनके ऊपर लिमिटेशंस तो थी काफ़ी सारी, क्योंकि जैसे वर्किंग कंडीशंस, अब गर्मी हो, ठंड हो, तूफान हो, तो काफ़ी सारी दिक्कतें आती हैं, लेकिन फिर भी उनकी पिक्चर की क्वालिटी में, उनकी पिक्टोरियल क्वालिटी में हमें देखने को ज़बरदस्त पिक्चरें मिलेंगी, ज़बरदस्त एक क्वालिटी मिलेगी, एक बेहतरीन क्वालिटी हमने, हमें देखने को मिलेगी। आगे अगर बात करें तो उनके जो सीन्स होते थे वो बेसिकली उनके नॉर्मल जो एवरीडे लाइफ की जो सीन्स होते थे वही वो सीन को पेंट करते थे। वो ऐसा नहीं कि कोई कुछ चीज़ इमेजिन करें और उस चीज़ को इमेजिन करके कि जो भाई, अ, रियल ना हो लेकिन उसको भी पेंट करने लग जाएं, ऐसा कुछ नहीं। वो बिल्कुल जो उनकी देखी हुई ज़िंदगी, जो उनकी रोज़ जीने की जो आदतें हैं, जो उनके रोज़मर्रा की ज़िंदगी जो है, उसी को वो एक सीन में क्रिएट कर देते थे, उसको बना देते थे। जैसे कि हंटिंग कर रहे हैं, खा रहे हैं, नाच गा रहे हैं, तो ऐसे ही सिंपल, बिल्कुल सिंपल, ठीक है ना, सिंपल सीन्स होते थे बिल्कुल, जिसमें कि उनको नाच गाना करते हुए या जानवरों को भी, जानवरों को भी काफ़ी बिल्कुल मतलब मस्ती में दिखाया गया है कई पिक्चर्स में तो, बल्कि इतने, इतने ज़्यादा यूथफुल तो शायद जानवर होंगे भी नहीं उस टाइम पर जितना उन्होंने दिखाया है पिक्चर में। तो एक उनकी काइंड ऑफ इमेजिनेशन भी कह सकते हो इसको, कि एक उनकी इमेजिनेशन भी थी इतनी। उन पिक्चर्स में बेसिकली अगर हम सारी पिक्चर्स देखें, सभी पिक्चर्स अगर हम देखें ज़्यादातर, तो उन सभी पिक्चर्स में हमें एक चीज़ दिखाई देगी और वो है स्ट्रगल, स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल, जीने की एक इच्छा, एक जो आपकी जो स्ट्रगल है, आप जो, आप जो जीने के लिए आप जो कोशिश कर रहे हो एक दूसरे के अगेंस्ट कि भाई जानवर आपको मारना चाहता है, जानवर आपको हर्ट करना चाहता है और आपको जीना है तो आपको कुछ खाना पड़ेगा, अब खाने के लिए जानवर को मारना तो पड़ेगा। तो एक स्ट्रगल दिखाई गई है ना, एक, एक काइंड ऑफ स्ट्रगल दिखाई गई, एक स्टोरी काइंड ऑफ, अ, तरह से उसको दर्शाया गया है पुरानी पिक्चर्स में। किसी पिक्चर में वो दिखा रहे हैं कि भाई आदमी नाच रहे हैं, किसी पिक्चर में जानवर तड़प रहा है, किसी पिक्चर में आदमी तड़प रहा है, आदमी गिरा हुआ है, आदमी को चोट लगी हुई है। तो ऐसे ही कुछ सीन जो हैं वो दिखाते थे इसमें, अ, अपने पिक्चर्स में। जैसे कि यहाँ पर हाथ बांध के नाच रहे हैं, ये देखो, ये जैसे कि मैंने अभी पेंटिंग ली है, ये भीमबेटका से ही है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो ये यहाँ पर उन्होंने ऐसे नीचे बैठकर यहाँ पे पेंटिंग करते होंगे, जब बारिश वगैरह कुछ आ रही होगी तो यहाँ बैठ गए होंगे और बनाने लग गए होंगे। तो ये उनकी कुछ उनके शौक थे, उनकी आदतें थी जो कि हमें देखने को मिलती हैं।
अब आगे बढ़ते हैं कि देखो अभी भी इंडिया में काफ़ी सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर ये रिचुअल्स, जहाँ पर ये राइट्स कि जैसे अपने आप को अपने फेस पे जो मार्क्स लगा के और आग के चारों तरफ घूमना और ये रिचुअल्स करना कि ग-, जब कभी किसी का जन्म होता है या कोई डेथ होती है किसी की, तो ये ना ये काइंड ऑफ रिचुअल करना, ये पेंटिंग करना या कुछ एनग्रेव करना, कुछ दीवार पर, अ, मतलब, अ, छापना, कुछ गाड़ना ना कि आप पत्थर की लकीर कहते हैं कि पत्थर की लकीर मिटती नहीं है, तो वो दीवारों पर ऐसे करना। और ना अब भी जो वो प्रथा है वो काफ़ी जगह पर हमें देखने को मिलती हैं। जो जगहें डेवलप नहीं हुई हैं अभी उन, उनमें अब भी ये चीज़ देखने को मिलती है इंडिया में। और ये बेसिकली शायद वो इसीलिए करते होंगे कि उनको ये मदद मिलती होगी उनकी कि जानवर उन्हें आसानी से मिल जाए और उन्हें पावर मिलती हो, वो पावरफुल फील करते हो, कॉन्फिडेंट फील करते हो। ऐसा भी एक रीज़न हो सकता है ये रिचुअल्स करने का। जैसे कि अब यहाँ दिखा रखा है ये दो आदमी हैं स्पीयर लेके ना, भाला लेके घूम रहे हैं, और ये शायद जानवर यहाँ पर है, जानवर लेटा हुआ है, तो इसको जानवर को मारा हुआ इन्होंने। ये भी आदमी है यहाँ पर, ये सारे झुंड में आ रखे हैं एक जानवर को मारने के लिए। ऐसा कुछ जो है एक काइंड ऑफ ना स्टोरी, अ, टेलिंग का उनकी एक आदत थी, एक ना एक ब्यूटीफुल एक जो सीन को ड-, डिस्क्राइब करने की उनकी एक आदत थी। अब ये डांसिंग सीन भी देखो, जैसे कि डांसिंग सीन दिखा रखा है, हाथ पकड़ के नाच रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। यहाँ पर ये दो हैं, ये यहाँ पर जानवर है, ये सारे। तो ये हमें अब ये जो डांसिंग की है ये कई बार आ चुकी है, पहले भी हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा लखुदियार में भी ऐसे ही थी, लखुदियार में भी मिली है हमें, और, और भी कई जगह पर भीमबेटका में भी मैंने अभी दिखाई आपको, केव के अंदर जो ऊपर की तरफ बना रखी थी। तो ऐसी जो चीज़ें हैं वो काफ़ी मिली हैं, और इन, इन सभी में बेसिक जो, अ, क्वालिटी हमें कंसिस्टेंट मिलेगी वो ये क्वालिटी है कि इनका जो प्रपोर्शन है कि भाई ज़्यादा बड़ा छोटा नहीं बना रखा, सेम साइज़ का। अगर घोड़े का सर भी उतना ही उतना बड़ा बनाया तो पैर भी उतने ही बड़े होने चाहिए, सेम साइज़ का प्रपोर्शनेट, ताकि रियलिस्टिक एक पिक्चर लगे। टोनल इफेक्ट भी एक ऐसा ही चीज़ है कि टोनल इफेक्ट मतलब कि हाई टोन या लो टोन, ज़्यादा, ज़्यादा ब्राइट या ज़्यादा डार्क, तो ना उस हिसाब से कि रियलिस्टिक सी पिक्चर लगे कि ना तो ज़्यादा डार्क ना ज़्यादा लाइट, और उसी हिसाब से कि कहाँ डार्क करना है, कहाँ ज़्यादा थोड़ी सी ब्राइटनेस देनी है, तो वो उन चीज़ों का भी उन्होंने काफ़ी अच्छे से ध्यान रखा है। तो ये चीज़ भी हमें उनके देखने को मिलती है, जिसके, जिससे हमें पता चलता है कि भाई बहुत रियलिस्टिक उनकी एक इमेजिनेशन रही होगी, एक रियलिस्टिक पिक्चर बनाते होंगे वो। भीमबेटका में अगर देखा जाए तो भीमबेटका में करीब 20 लेयर मिली हैं, 20 लेयर पेंटिंग की, और वो शायद इसीलिए मिली होंगी, उनके कुछ, उनके कुछ रीज़न हो सकते हैं। एक रीज़न तो ये हो सकता है कि भाई आर्टिस्ट को अपनी क्रिएशन ही पसंद ना आई हो कि भाई बढ़िया नहीं बनाया तो ना फिर बनाऊंगा मैं, तो अच्छा ना बनाया हो शायद उसको यूँ लगे। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि भाई जो है वो सेक्रेड जगह हो, ठीक है, वहाँ पे ज़्यादा बार बार आप जा, वो बार बार जाते होंगे मनुष्य, प्राचीन मनुष्य, अपने माथा टेकने के लिए या पूजा करने के लिए, ऐसा कुछ उनका वो कुछ होगा। तो बार बार वहाँ पे जाके वो बनाते होंगे, अलग अलग लोग गए होंगे, बनाते गए होंगे, तो लेयर्स ऐसी काफ़ी मिल गई होंगी एक दूसरे के ऊपर। या फिर तीसरा रीज़न हो सकता है कि भाई अलग-अलग जनरेशन्स हो, कि एक जनरेशन है, फिर उसके बेटे ने बनाया, फिर उसके पोते ने बनाया उसी के ऊपर, तो ऐसी ये भी एक रीज़न हो सकता है बार-बार इसकी ले, इतनी लेयर्स मिली हों। बीस लेयर के आसपास हमें मिली हैं भीमबेटका में रॉक पेंटिंग्स की। तो चलो अब ये एंड ऑफ द टॉपिक आ गया, इसमें एंड ऑफ द चैप्टर में आ गए हम। तो देखो समरी में अगर हम बात करें तो समरी में हमने इस चैप्टर में यही सीखा है कि भाई जो पुराने लोग होते थे, जो अर्ली ह्यूमन बींग्स होते थे, उनका लाइफस्टाइल कैसा था, उनकी खाने की आदतें कैसी थी, उनकी डेली डेली एक्टिविटीज़ कैसी थी। और सबसे ज़्यादा तो हमने इस चैप्टर में ये सीखा है कि वो सोचते कैसे थे, ठीक है, उनके सोचने का तरीका कैसे था, उनका जो सोचने का तरीका था वही हमें पता चला है पेंटिंग की मदद से, कि पेंटिंग की तरह, पेंटिंग के तरीके से उन्होंने हमें ये बता दिया कि भाई हम ऐसा ऐसा करते थे, हम ऐसा ऐसा सोचते थे, हमें गाना अच्छा लगता था, नाचना अच्छा लगता था। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हमें इस चैप्टर से मालूम हुई हैं। जो Prehistoric पीरियड है, टू बी वेरी ट्रू, वो एक काइंड ऑफ विटनेस रहा है ह्यूमन सिविलाइजेशन के जो ना इवोल्यूशन जो हुआ है मानव का, जो प्राचीन मानव का, कि कैसे वो डेवलप हुआ, कैसे पहले वो था, फिर उसने थोड़ी सी चीज़ जानी, गिरा पड़ा, फिर उसने सीखी चीज़ें, तो उसका एक जो है वो विटनेस है। जो ये Prehistoric पीरियड जो है अपनी आंखों से उसने देखा है इंसान को चेंज होते हुए, धीरे धीरे चेंज होते हुए। और सबसे ज़्यादा जो सबसे बड़ी जो वेल्थ जो वो मनुष्य, जो प्राचीन मनुष्य है हमारे पास छोड़ कर गया है, वैसे तो बहुत सारे औजार भी मिले हैं, मटके मिले हैं और भी काफ़ी हड्डियाँ वगैरह मिली हैं, लेकिन सबसे बड़ी वेल्थ अगर वो कुछ छोड़ कर गया है हमारे पास तो वो है उसकी पेंटिंग्स, उसकी रॉक पर बनाई गई, चट्टानों पर, पत्थरों पर बनाई गई उसकी पेंटिंग्स, जिससे हमें ये पता लगता है कि उसने किया क्या होगा, उसने उन औजारों के साथ में किया क्या होगा, उनका कैसे यूज़ किया होगा, उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी होगी कैसी, क्या खाता होगा, पीता होगा, कहाँ रहता होगा। तो ये चीज़ें हमें इस चैप्टर से मिली हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर यहाँ पर ख़त्म होता है। आई होप कि आप सबको अच्छे से समझ आ गई होगी सारी चीज़ें, और अगर फिर भी कुछ समझ नहीं आया होगा तो you can tell me in the comments below, और मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगा। स्टडी हार्ड, स्टडी वेल, अपने एग्जाम्स के लिए, अपनी हेल्थ का, अपनी हेल्थ का ख्याल रखना, अपनी फैमिली का ख्याल रखो। And I will see you in the next video. Take care, bye bye, जय हिंद।